क्यों? आज यहां के राजा को दणा के धर पर आना पड़ा? दारा, मेरी और तुम्हारी कोई दुष्मनी नहीं है वो भी नहीं सकती, क्योंके हम एक ही ठैली के चठ्थे बठे है हम बुरे बन कर आतंग फ्यलाते हैं और तुम लोग सफेद कपड़े पहन कर आतंग भेलाते हो, भोले भाले लड़कों को आतंगवादी बनाते हो, मुझे शाका का सर चाहिए दारा, वरना वो तुम्हें मार देगा, मिल जाएगा, मिल जाएगा, शाका की तलास जारी है, और दूसरा, मुझे मेरी बेटी वापि शाहिए, वो भी मिल जाएगी, लेकिन राजा साहब, हर चीज की एक कीमत होती है, कीमत बोलो, बड़ी धाक है आपकी इस इलाके में, आप यहां के राजा जो ठहरे, और फिर उपर से मनित, काम की बात करो, काम की बात, हमारे चारा आदमी आपकी मिलिटरी ने पकड़ रख और फिर हमें बॉर्डर पार भी करवाना होगा, अकेले तो मैं बहुत आसानी से पार कर सकता हूँ, लेकिन मेरे साथ मेरी पूरी पल्टन होगी, और मैं नहीं चाहता कि तुम्हारे मिलिटरी वाले उनकी लाशे बिचा दें, और मैं अकेला उस पार पहुंचूँ, ठीक है तुम्हारा ये कामी मैं करवा दूगा, बहुत खूम, शाका का सर तो तुम्हें यही पेश कर दिया जाएगा, लेकिन तुम्हारी बेटी, वो हमें बॉर्डर पार करवाने के बाद ही तुम्हें मिलेगी, ठीक है, देखो गुल देखो, ने तो रातंकवादी हाथ मिला रह है, इस देश में सब मिले हुए है, इसलिए ना तो कभी यहाँ आतंकवाद खतम हो सकता है, और ना ही कभी इस देश का भला हो सकता है, शाका के मिलते ही, इतला कर देना